Hello everyone, I hope you all are doing absolutely fantastic, welcome back to another vlog तो आज के इस वीडियो में अभी मैं जा रहा हूँ सेनेका कॉलेज यॉर्ट केंपस तो सोचा आप सभी को एक सेनेका कॉलेज जो यॉर्ट केंपस है उसका एक टूर दे देता हूँ तो आपको एक आईडिया लग जाएगा कि कैसा कॉलेज है और कैसा बेजिकली जो केंपस है यॉर्ट केंपस कैसा है तो मैं जा पर रहता हूँ वहां से वाकिंग डिस्टन्स पर ही है कॉलेज अभी बज रहा है दोपेर के साड़े तीन और दूब भी निकली हुई है जैसे कि आप देख सकते हो पर टेंपरेचर है थर्टीन डिग्री तो अभी ऑल्मूस्ट केंड़ा में सर्दिया स्टार्ट हो चुकी है हुआ है यह है सेने का कॉलेज की शटल बस अभी हम अंदर आ चुके है और यह है दर सर्वी सब यहां पर जो सर्वी सेंड सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं तो अगर आपको कोई भी क्वैरी है कोई भी क्वेशन है तो यहां पर आप आके पूछ सकते हो ओके सो अभी हम जा रहे हैं कॉम्प्यूटर कॉमन्स कि अधाई मेंट्स काम सारा कुछ कर सकते हो तो यह है ग्रूप स्टडी रूम्स जो आप ऑनलाइन जो जैनेका की वेबसाइट है वहाँ पर जाके बुक करके यूज कर सकते हो तो यह है साइलाइंट स्टडी स्टडी स्पेस और यहां पर है लाइबरेरी सर्विसजस ओके तो अभी हम लोग चलते हैं कैंटेन की तरफ दिखते हैं कैंटेन और जो जहां पर जो इवेंट्स होती है वह वो हाई उस बेस वह भी आपको मैं दिखाता हूं और यहाँ पर अभी कंश्रक्शन चल रहा है यहाँ पर स्कूल ओफ मेडिया स्टॉडिस यहाँ पर स्कूल ओफ मेडिया के क्लासिस लगती है यहां पर सेनेका की कस्टमाइज आइटम्स मिलती है जैसे कि हो गई सेनेका कस्टमाइज हूडीज प्रिंटेट टीशर्स और यहां और यहां गाईज फोर्ट चार्जिंग बूथ जो कि केंपस में कई जिगा पर लगे हुए है okay guys so we have came a Chukke hai canteen area page a habíaby team Hortons hai aur abhi मैं पर अके लिखाता हूं pizza pizza bhi hai aur epic burger bhi hai if you are hungry or if you want to have some food then you can come over here and grab some food and you can work afterwards so here we have pizza pizza and epic burger as well okay so now we are heading towards the high space where they are planning every event and events are happening over here and this is the Seneca Student Federation office and this is the running track where you can be running like it's in the gym so if you enter from the Seneca Recreational entrance then you can access this running track as well so guys I have all the spaces of 1st floor and 2nd floor that's it for today's video I hope this video will be good and if it is good then like it and subscribe and don't forget to see the channel in the next video bye bye take care